एक इंसान जब सक्सेसफुल हो जाता है तभी उसके बारे में लोग लिखते हैं, उसके बारे में वीडियोस बनाते हैं, ताकि उसकी स्टोरी के बारे में बता के लिखने वाला भी पैसा कमा सके, क्योंकि ये वो वक्त होता है जब लोग उस इंसान के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहते हैं। और देखा जाए तो ये गिव एंड टेक जैसा होता है। आप पॉपुलर हैं तो आपके बारे में हम बात करेंगे ताकि हमारे आर्टिकल या हमारी वीडियो को लोग देखें और हम पैसा कमाएं। मेरी इस वीडियो को भी आप उसी नज़रिए से देख सकते हैं, बट वीडियो बनाने का एक और रीज़न है कि सचमुच आज यश जिस सफलता की ऊंचाई पर पहुंच चुके हैं उसके पीछे एक इंस्पिरेशनल स्टोरी है और ये स्टोरी हर किसी को जाननी चाहिए ताकि लोग उनकी इस कहानी से कुछ सीख सके और अपने मकसद को पूरा करने के लिए मोटिवेट हो सके। जानेंगे यश की ज़िंदगी के कुछ अनछुए पहलू। Welcome to Palat tera dhyan kidhar hai. आज यश की फिल्म KGF Chapter 2 एक बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हो चुकी है, लेकिन हम फिल्म के बारे में बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे यश के KGF Chapter 2 तक की जर्नी के बारे में और जानेंगे उनके Auto Rickshaw से Private Jet के इस सफर को। KGF Chapter 2 के प्रमोशन के दौरान जिस प्रकार से यश की पॉपुलैरिटी, उनकी फैन फॉलोइंग देखने को मिली थी, वो किसी भी इंसान के लिए या इवन एक्टर के लिए भी एक सपने जैसा ही है। एक रीजनल सिनेमा का एक्टर जब नॉर्थ इंडिया के मॉल्स और कॉलेजेस में जाता है और चारों तरफ से जब यश यश की गूंज उठने लगती है तो इट मीन्स कि यश ने अब भारतीय फिल्मों के इतिहास में एक बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है। लेकिन क्या ये जर्नी, ये चकाचौंध, ये नाम, शोहरत उन्हें आसानी से मिल गई? तो ऑफ कोर्स जवाब है नहीं। जे अरुण कुमार नाम के बस ड्राइवर के घर जन्मे थे यश, जिनकी माताजी का नाम है पुष्पा। पिताजी बस ड्राइवर थे तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ये एक लोअर क्लास फैमिली रही होगी। फिल्मों में आने से पहले यश एक प्रोविजन स्टोर चलाते थे, लेकिन शायद उनका सपना उस प्रोविजन स्टोर तक सीमित नहीं था। उन्हें चाहिए थी दुनिया, जैसा कि वो KGF फिल्म में भी बोलते नजर आते हैं। अब क्योंकि यश का इंतजार यश और शोहरत दोनों आंखें बिछाए कर रहे थे, तो यश भी प्रोविजन स्टोर के बंधन को तोड़कर घर से बाहर निकल आया। जेब में 300 रुपए लेकर वो तलाशने लगा अपनी मंजिल। लेकिन एक आउटसाइडर जिसका फिल्म इंडस्ट्री में गॉडफादर तो दूर की बात है, कोई जान पहचान वाला भी ना हो, उसके लिए इस मंजिल तक पहुंचने का सफर आसान नहीं रहा था। KGF Chapter 2 में जब यश ने नेपोटिज्म को लेकर एक डायलॉग बोला था तो वो डायलॉग कहीं ना कहीं Hindi सिनेमा के उन स्टार किड्स के लिए भी फिट बैठता है जो कब नोटबुक से चेकबुक पर आ जाते हैं पता ही नहीं चलता। उनकी स्कूलिंग भी पूरी नहीं होती और दूर कहीं करण जौहर जैसा व्यक्ति उन पर सालों से निगाहें जमाए बैठा रहता है कि कब वो 20 साल के हों और वो उनके लिए थाली में सजा के एक मेगा बजट फिल्म परोस दे, जहां बैकग्राउंड में आइए आपका इंतजार गाना सुनाई पड़ता है। स्टार किड्स को लेने का फायदा भी होता है। आखिर कौन अपने चहीते एक्टर के बच्चों को पर्दे पर देखना नहीं चाहेगा? ऑडियंस को लगता है कि फलाने स्टार का बेटा है तो एक्टिंग तो उसके खून में ही होगी। हालांकि ये जरूरी नहीं कि राजा का बेटा राजा ही हो।
और पिछले दो साल में सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु ने तो नेपोटिज्म पर वो प्रहार किया है कि उस वार का असर आज तक भी Bollywood फिल्में झेल रही हैं। अब यश ठहरे आउटसाइडर, तो जाहिर बात है उनका स्ट्रगल अब शुरू होना था। अब यह स्ट्रगल उनका तब पहली बार सक्सेस में कन्वर्ट हुआ जब उन्हें ईटीवी कन्नडा पर रिलीज होने वाले सीरियल नंदा गोकुल में काम करने का मौका मिला। यहां से उनकी तकदीर, उनकी मेहनत और उनकी फ्यूचर वाइफ तीनों ने उनका हाथ थाम लिया। यस, इस सीरियल में उनकी को एक्ट्रेस थी Radhika Pandit, जो अब उनकी वाइफ भी है। अपने दम पर उन्होंने सीरियल से फिल्मों तक का सफर तय किया।
ಯಾಕ್ರಿ ಬಾಯಿ ಮುಚ್ಚಿಸ್ಬೇಕು? ಅದನ್ನ ಹೇಳಕ್ ನೀವ್ಯಾರು? ಅದನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಅವ್ರು ಬೈ ಬಿಡ್ತೀನಿ.
2008 में फिल्म रिलीज हुई थी मोगीना मनासू, जिसमें यश को साइड एक्टर के तौर पर काम करने का मौका मिला। बट सरप्राइजिंगली उस फिल्म में सारी लाइमलाइट यश ले गए। फिल्म को उनकी वजह से जाना जाने लगा और इस फिल्म के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड भी उन्हें मिला।
ಅದಕ್ಕೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿ ನೀವೇ. ಇದೇ ರೀತಿ ಈ ಜೀವನ ಪೂರ್ತಿ ನನಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯಾಗಿರ್ತೀರಿ.
Radhika Pandit, जिनसे उन्होंने 2016 में शादी की थी, उनके साथ भी वो कई फिल्मों में नजर आए थे और धीरे-धीरे राजधानी, किराटाका और गुगली जैसी फिल्मों से वो सफलता की सीढ़ी चढ़ते चले गए। अब बात करेंगे उस इंसिडेंट की जिसे आप थंबनेल में देखकर ये वीडियो देख रहे हैं। 2009 में उनकी एक फिल्म रिलीज हुई थी कल्लारे सांथे। इस फिल्म में वो लीड हीरो थे और इस फिल्म को प्रमोट करने के लिए उन्होंने एक Auto Rickshaw पर अपनी फिल्म का पोस्टर लगाकर खुद ऑटो से ड्राइव करके सवारियां भी ले रहे थे।
ತಮ್ಮ ಹೊಸ ಚಿತ್ರ ಕಳ್ಳರ ಸಂತೆಯ ಪ್ರಚಾರಕ್ಕಾಗಿ ಯಶ್ ಇವತ್ತು ಕೆಲ ಕಾಲ ಆಟೋ ಡ್ರೈವರ್ ಆಗಿದ್ರು.
2009 में जब वो कुछ एक सफल फिल्में कर भी चुके थे, उसके बावजूद Auto Rickshaw पर वो बिना किसी सिक्योरिटी के, बिना किसी मैनेजर के अकेले Auto Rickshaw में बैठकर शहर की गलियों में अपनी फिल्म को प्रमोट कर रहे थे। और अब 2022 में वही यश है जिन्होंने KGF Chapter 2 का प्रमोशन पूरे देश में किया, लेकिन इस बार वो Auto Rickshaw में नहीं बल्कि खुद की Private Jet में बैठे थे। कहते हैं सपने बड़े देखने चाहिए, लेकिन ये भी सच है उन सपनों को पूरा करने के लिए मेहनत भी बड़ी ही होती है। किसी के भी सपने आसानी से पूरे नहीं होते, उसके आड़े अनेकों मुश्किलें आती हैं, फिर वो फाइनेंशियली हो, फिजिकली हो, मेंटली हो। लेकिन जो इन मुश्किलों का सामना करते हुए आगे बढ़ता रहता है, जो अपने अंदर पेशेंस रखता है कि आज ना सही कल ना सही, लेकिन एक दिन मैं अपने इस सपने को पूरा करके रहूंगा, वो फाइनली उसे अचीव करता भी है। और जिस दिन वो अचीव कर लेता है उस दिन हमारे जैसे लोग उनके बारे में लिखते हैं, वीडियोस बनाते हैं, आम लोग उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यश की ये सक्सेस स्टोरी आपके अंदर भी अपने सपनों को पूरा करने के लिए ऊर्जा भरेगी, विश्वास जगाएगी और निश्चित तौर पर आप भी एक दिन अपने सपनों को पूरा करेंगे।
ये एपिसोड आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। That's all for today friends. मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।